हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मीनाक्षी और इस वीडियो में हम बात करेंगे इजिप्ट के पिरामिड के बारे में। नाइल नदी की पश्चिमी छोर पे बसा हुआ है गीजा शहर और यहीं पर है the great pyramid of Giza. बीसवीं शताब्दी के मध्य तक लोग यही समझते थे कि इन पिरामिड्स का इस्तेमाल ममीज को रखने के लिए, जिससे डेड बॉडी को प्रोटेक्ट रखा जाता है, इसलिए किया जाता था और इसीलिए बनाया गया होगा। इजिप्शियन सभ्यता में ये मान्यता थी कि जब वहाँ के राजा महाराजाओं की मृत्यु हो जाती है तो वो जब चाहे अपने शरीर में वापस आ सके, इसके लिए उनके मृत शरीर को प्रोटेक्ट करके रखना जरूरी है। और इसके लिए वहाँ के पुजारी जब राजाओं की मृत्यु होती थी तो शरीर के जितने भी गीले अंग हैं, जैसे अतड़ियां, हृदय वगैरह निकाल देते थे। उसके बाद उस शरीर में नेट्रो नाम के केमिकल का लेप लगाते थे और फिर लिनन के कपड़े से उस पूरे शरीर में पट्टियों से बाँध देते थे और उसके बाद उसे एक कोफिन में रख करके इन्हीं पिरामिड्स में रखा जाता था। पर यह बात बाद में असत्य साबित हुई। अब ये बात गलत कैसे साबित हुई? जब इन पिरामिड्स की खुदाई हुई और खोज हुई तो इन पिरामिड्स में एक भी ममीज नहीं पाई गई और ना ही कोई कॉफिन पाया गया। पाई गई तो सिर्फ ये तीन रेलिक्स, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, हुक, वुडन फ्रेगमेंट्स और एक बॉल। इसके अलावा वहाँ कुछ भी नहीं मिला। साढ़े तीन हजार साल तक दुबई के बुर्ज खलीफा बनने से पहले ये दुनिया की सबसे बड़ी स्ट्रक्चर थी। ये स्ट्रक्चर हाइट में 146.6 मीटर और इसका जो बेस था वो 230.4 मीटर चौड़ा था। अब लंबाई चौड़ाई तो सही है, पर जो इसमें सबसे आश्चर्य की बात थी कि इतने बड़े स्ट्रक्चर को आज से साढ़े चार हजार साल पहले इतने बड़े-बड़े पत्थरों से आखिर बनाया कैसे? अगर हम पिरामिड को वजन में तोले और इसको एक तराजू में रख दे तो इसका वजन लगभग लगभग 60 लाख टन का है और इसमें जो पत्थर इस्तेमाल हुए हैं लाइमस्टोन और ग्रेनाइट, वो 800 किलोमीटर दूर से लाए गए हैं और इन पत्थरों का साइज बिल्कुल एक जैसा है और इतने बड़े-बड़े पत्थर बाहर से लाकर और उसको एक ही अलाइनमेंट में काट कर और फिर लगाया गया और उस वक्त ये इस तरह के रेगिस्तान में कैसे पॉसिबल हुआ, ये भी एक आश्चर्य की बात है। ये जो लाइमस्टोन यूज किया गया इस पिरामिड को बनाने में, ये टूरा नाम की जगह से लाया गया जो कि नाइल नदी को पार करके 800 किलोमीटर दूर है। और दूसरा जो पत्थर इस्तेमाल हुआ ग्रेनाइट, वो आसवान नाम की जगह से लाया गया और वो भी काफी दूर है। तो इतने बड़े पत्थरों को उस वक्त एक जगह इकट्ठा करना, और वो भी तब जब लोगों ने व्हील का आविष्कार नहीं किया था, पहियों का आविष्कार नहीं था, तो फिर यहाँ तक लाया कैसे गया इतने बड़े पत्थरों को, ये भी एक आश्चर्यजनक बात है।
गीजा का जो सबसे बड़ा पिरामिड है वो कुफू, वहाँ के जो राजा थे, जो फेरो थे, कुफू, उनका पिरामिड है। इस पिरामिड में एक किंग्स चैम्बर है, एक क्वींस चैम्बर है, इसके अलावा एक गैलरी थी और उसके अलावा दो वॉइड यानी सकरे से लंबे से रास्ते थे। अब इनका राज जानने के लिए बहुत कोशिश की गई, बहुत सारे इक्विपमेंट्स लगाए गए, पर अभी तक पूरी तरह से ये पता नहीं चल पाया कि ये दो सकरे रास्ते जो सीधे क्वीन क्वीन चैम्बर और किंग्स चैम्बर तक पहुंचाते थे, ये बनाए क्यों गए और इन दरवाजों के पीछे आखिर था क्या? ये जो पिरामिड है इसमें तेईस लाख एक ही साइज के बड़े-बड़े पत्थर यूज किए गए, लाइमस्टोन यूज किए गए। अब ये जो पत्थर थे इनको आखिर में इतनी दूर से लाया कैसे गया और फिर इसको काटा कैसे गया, कितने लोग इस काम में लगे, कितने मजदूर कितने साल तक इस काम में लगे, ये भी एक आश्चर्य का बात है कि इतने बड़े पत्थरों को लाना उतनी दूर से और फिर उसको काटना, ये आखिर आज से साढ़े चार हजार साल पहले जब इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, इतने इक्विपमेंट्स नहीं थे, किया कैसे गया? अब इसके अलावा भी एक बहुत ही अजूबा, बहुत ही आश्चर्य करने वाली बात थी कि जो तीन पिरामिड्स थे गीजा के, इन तीनों का अलाइनमेंट ओरियन कंस्टिलेशन बेल्ट जो थी उससे एकदम सिधाई में था, एकदम परफेक्ट अलाइनमेंट कैसे पॉसिबल था? आज से साढ़े चार हजार साल पहले जो पिरामिड जो अर्थ पे बन रहे थे, बिना किसी इक्विपमेंट के, बिना किसी टेक्नोलॉजी के, इतना परफेक्ट अलाइनमेंट स्टार्स के साथ आखिर में क्या था और कैसे था? तो इसी ने एक नई थ्योरी को जन्म दिया कि ये जो पिरामिड्स थे इनको बनाने में एलियंस ने मदद की है। जी हाँ, एलियंस ने मदद की है, ऐसा लोगों का मानना है। ये जो तीन स्टार्स थे, एल्निटक, एल्निलम और मीनटका, ये तीनों स्टार्स परफेक्टली अलाइंड है तीनों पिरामिड से और आज भी रात में बिल्कुल साफ-साफ दिखे जा सकते हैं। ये तीनों ब्राइट स्टार्स बिल्कुल परफेक्टली अलाइंड है पिरामिड से। तो कहीं ना कहीं लोगों में ये जो थ्योरी थी कि ये जो पिरामिड्स हैं इसको एलियंस बनवा रहे थे, एलियंस ने हेल्प की थी, ये बात इस चीज से कहीं ना कहीं जोर पकड़ती हुई दिखती है। इस एलियन वाली थ्योरी को एक और चीज सपोर्ट करती है, जैसे कि पूरे अर्थ में, पूरे विश्व में लगभग 138 पिरामिड्स पाए गए और इससे भी आश्चर्य करने वाली बात यह है कि ये पिरामिड अर्थ के एक्सिस में पाए गए, जितने भी एक्सिस हैं अर्थ के उनमें पाए गए और एक दूसरे से बिल्कुल परफेक्टली अलाइंड है। तो आज से साढ़े चार हजार साल पहले ऊपर से बैठकर इस तरह का अलाइनमेंट कौन कर सकता था? इसका मतलब ये था कि कहीं ना कहीं स्पेस टेक्नोलॉजी से इजिप्शियन सभ्यता जुड़ी हुई थी या कोई ना कोई तो ऊपर बैठा था और बिल्कुल जैसे हम ड्राइंग करते हैं वैसे ही अलाइन करके इन पिरामिड्स को बनवा रहा था। तो क्या सच में पिरामिड्स को बनाने में एलियंस का हाथ है? इजिप्शियन का स्पेस से कनेक्शन था, इस बात को एक और चीज सपोर्ट करती है, जैसे कि पिरामिड के अंदर जो ओरियन बेल्ट है उसके अलावा साइरस जो स्टार है उसकी रोशनी और इसके अलावा कोई भी सरकमपोलर स्टार की रोशनी डायरेक्ट सेंटर ऑफ पिरामिड में पहुँचना और उसको ऐसे अलाइन करना कि ये जो स्टार्स हैं इनकी रोशनी डायरेक्टली पिरामिड के सेंटर में फोकस करती है। और जो पिरामिड के अंदर का टेम्परेचर है वो कॉन्स्टेंटली 20 डिग्री सेल्सियस रहता है, यानी कि पूरे साल भर इतने रेगिस्तान में, इतने बड़े रेगिस्तान में इतना कम टेम्परेचर मेंटेन करना जो बॉडी के लिए, जो ह्यूमन बॉडी के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, ये भी एक बहुत ही बड़ी आश्चर्यजनक बात है, और वो भी आज से साढ़े चार हजार साल पहले। तो क्या ये सब कहीं ना कहीं ये नहीं दर्शाता कि जो इजिप्शियन सभ्यता थी वो बहुत एडवांस थी और इतनी एडवांस थी कि उनकी पहुँच शायद स्पेस साइंस तक पहुँच चुकी थी। पिरामिड के अंदर जो नक्काशियां पाई गई उनमें भी एलियन के शेप का एक स्ट्रक्चर दिखना, इसके अलावा स्पेसक्राफ्ट के स्ट्रक्चर का दिखना कहीं ना कहीं इन सब चीजों को और मजबूती देता है। इसके अलावा इस थ्योरी को सपोर्ट करने के लिए एक और चीज है कि जब साढ़े चार हजार साल पहले लोग ये मानते थे कि पृथ्वी गोल नहीं चपटी है, उस वक्त पूरे अर्थ पे, पूरी पृथ्वी पे 138 या उससे कहीं ज्यादा पिरामिड्स का पाया जाना और उनका एक दूसरे के साथ परफेक्टली अलाइन होना और उनके अर्थ के एक्सिस पे ही पाया जाना, ये सब कहीं ना कहीं ये तो दर्शाता है कि वो ये जानते थे कि पृथ्वी चपटी नहीं गोल है और उन्हें पता था पृथ्वी के अर्थ के एक्सिस के बारे में। इसके अलावा जो पिक्चर्स पाए गए स्पेसक्राफ्ट या फिर एलियंस के पिरामिड्स के अंदर, इन सबसे कहीं ना कहीं ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि जो इजिप्शियन लोग थे, जो इजिप्शियन सभ्यता थी, वो अंतरिक्ष के बारे में बहुत कुछ जानती थी या कहीं ना कहीं वो कनेक्टेड थी अंतरिक्ष से या स्पेस साइंस से। गीजा के पिरामिड्स को इजिप्शियन फैरो ने यानी वहाँ के राजाओं ने बनवाया था। जो सबसे बड़ा पिरामिड है वो है पिरामिड ऑफ कुफू, जो वहाँ के राजा थे कुफू, उनका पिरामिड है। उसके बाद जो पिरामिड बनाया गया वो था उनके बेटे का यानी खाफरे का पिरामिड। और जो तीसरा पिरामिड है वो उनके पोते यानी मैनक्योर का पिरामिड है। तो ये तीनों पिरामिड जो है वो एक ही परिवार के तीन राजाओं के द्वारा बनवाए गए।
2010 में एक रोबोटिक कैमरा को पिरामिड के अंदर ड्रिल करके डाला गया, ये देखने के लिए जो शाफ्ट है, जो सकरा रास्ता है, उसके पीछे जो दीवार है, उसके पीछे क्या है। ये रोबोटिक कैमरा उसके अंदर गया, थोड़ी बहुत चीजें पता चली, पर अनफॉर्चुनेटली अचानक से बिना किसी कारणवश ये कैमरा खराब हो जाता है और काम करना बंद कर देता है। उसके बाद इजिप्ट के जो सरकार थी उसने यहाँ पे इस तरह के एक्सपेरिमेंट करने से मना कर दिया और आगे कुछ पता नहीं चल सका कि आखिर इस दीवार के पीछे था क्या और क्या राज छुपा हुआ है। Great Sphinx of Giza. Giza में Pyramids के अलावा भी एक और स्ट्रक्चर है जिसे हम ग्रेट स्फिनिक्स ऑफ गीजा कहते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है ये आधा मनुष्य और आधा शेर को दर्शाता है और ये स्ट्रक्चर दो बड़े Pyramids जो गीजा के हैं उनके बीचों बीच परफेक्टली अलाइन करके बनाया गया है और ऐसे बनाया गया है कि साल का जो सबसे बड़ा दिन होता है यानी 21 जून, जिस दिन सूर्य जो है वो होराइजन के ऊपर रहता है और उसकी सीधी रोशनी कर्क रेखा के ऊपर पड़ती है और ऐसा लगता है कि जैसे स्फिनिक्स के पीछे से सूर्य बिल्कुल मुकुट की तरह उग रहा है। तो आज से साढ़े चार हजार साल पहले साल के किसी एक दिन में सूर्य के साथ इतना परफेक्टली अलाइन करके इस स्ट्रक्चर को भी कैसे बनाया गया होगा, ये भी एक बहुत बड़े आश्चर्य की बात है। इस स्फिनिक्स की जो लंबाई है वो 20 मीटर की है और चौड़ाई 73.5 मीटर की है। इस स्फिनिक्स के अंदर दो कैविटीज हैं और दो चैम्बर्स हैं, एक स्मॉल चैम्बर और एक लार्ज चैम्बर। हालाँकि ये खाली है, इनमें कुछ भी नहीं पाया गया, पर ये जो स्फिनिक्स है ये एक ही पत्थर से बनाया गया है, यानी टुकड़ों में नहीं बनाया गया, एक ही पत्थर को कार्व करके काट करके बनाया गया है। तो ये भी एक बहुत बड़ी आश्चर्य की बात है कि इतने बड़े पत्थर से इतना बड़ा स्ट्रक्चर आज से साढ़े चार हजार साल पहले कितने दिनों में कितने लोगों द्वारा बनाया गया होगा और कैसे इतना परफेक्टली अलाइन करके बनाया गया होगा। इजिप्शियन सभ्यता कितनी एडवांस थी इसका पता वहाँ के टेंपल ऑफ हेथोर जो कि डेंड्रा में है उससे पता चलता है। वहाँ पे कुछ ऐसी नक्काशियां पाई गई मंदिर के दीवारों में और जो नक्शा है उस टेंपल का, जो आर्किटेक्चर है उस टेंपल का, उससे भी जो इजिप्शियन सभ्यता है उसके बारे में बहुत कुछ पता चलता है। इस टेंपल के दीवार पे एक नक्काशी पाई गई, एक पिक्चर पाया गया। इस पिक्चर में एक मनुष्य ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर लिए खड़ा है और उसके अंदर एक फिलामेंट जो कि सांप के रूप में दर्शाया गया है। कहीं ना कहीं ये बताता है कि इजिप्शियन जो सभ्यता थी, वहां के लोग थे, वो इलेक्ट्रिसिटी के बारे में जानते थे और बिजली का इस्तेमाल शायद करते थे। अब इस बारे में कितनी सच्चाई है ये तो एक चर्चा का विषय है, पर आगे मैं और भी फैक्चुअल वीडियोस लेके आती रहूंगी, अमेजिंग वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए thank you और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है।